नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ कावेंद्र चौहान और आप देख रहे हैं News World India. शुरुआत करेंगे UP fatafat की। Kaushambi के सराय अकिल थाना इलाके में एक किशोरी के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। किशोरी के साथ पहले तो उसके प्रेमी ने जंगल में ले जाकर दुष्कर्म किया, उसके बाद मौके पर पहुँचे तीन युवकों में से दो युवकों ने डरा धमकाकर किशोरी के साथ दुष्कर्म किया। शुक्रवार की दोपहर हुई इस वारदात की शिकायत शनिवार को की गई। पीड़िता की शिकायत के बाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर आरोपी प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं दूसरे आरोपी को देर रात मुठभेड़ में गिरफ्तार करने का एसपी अभिनंदन ने दावा किया है, तो वहीं मुठभेड़ में घायल आरोपी ने पुलिस पर फर्जी मुठभेड़ का आरोप लगाया है। आरोपी का कहना है कि पुलिस ने उसे दो दिन पहले उठा लिया था, जिसके बाद जंगल में ले जाकर बाद में पैर में गोली मारी थी। मेरठ का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। वीडियो में रईस जादे बर्थडे सेलिब्रेशन के दौरान हथियारों के साथ डांस करते हुए नजर आ रहे हैं। रईस जादों ने दबंगई दिखाने के लिए फेसबुक पर यह वीडियो डाला है, जिसमें वो लोग बंदूक, तलवार और रिवॉल्वर के साथ डांस करते नजर आ रहे हैं। इन अय्याशों के राजनीतिक कनेक्शन होने की भी चर्चा है। पूरा मामला थाना नौचंदी क्षेत्र के सेंट्रल मार्केट का बताया जा रहा है। झांसी में पुलिस ने खुले में जाम छलका रहे शराबियों को पकड़ा है। झांसी पुलिस ने खुलेआम शराब पीने वालों के खिलाफ अभियान चलाया था, जिसमें अलग-अलग थाना क्षेत्रों में 100 से ज्यादा शराबियों को गिरफ्तार किया गया है। इन शराबियों की गिरफ्तारी से जिले में हड़कंप मचा रहा। पकड़े गए सभी शराबियों को पुलिस ने थाने में बंद कर दिया है। फ़िरोज़ाबाद में एक बार फिर पुलिस की दबंगई देखने को मिली है, जहाँ पुलिस के दरोगा और कांस्टेबल ने भाजयुमो के जिला महामंत्री की पिटाई कर दी। घटना को लेकर बीजेपी कार्यकर्ताओं ने विरोध कर थाने का घेराव किया। मामला उच्च अधिकारियों तक पहुँचा तो एसएसपी ने दरोगा और सिपाही को लाइन हाजिर कर जांच के आदेश दिए हैं। गाजीपुर में आज इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश गोविंद माथुर का आगमन हुआ। हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस गोविंद माथुर ने सिविल बार एसोसिएशन के कार्यक्रम में शिरकत की। यहाँ उन्होंने बार सभागार में लगे दिवंगत चार अधिवक्ताओं के चित्रों का अनावरण किया। इस दौरान उन्होंने अधिवक्ताओं को संबोधित करते हुए कोविड काल का जिक्र करते हुए कहा कि पिछले वर्ष हम जरूर कुछ कार्यों में पिछड़ गए थे, लेकिन हम सब अपने आत्मविश्वास और शक्ति के बल पर किसी भी समस्या से निपट सकते हैं। चीफ जस्टिस ने अदालतों में लंबित मुकदमों के संदर्भ में कहा कि अदालतों में खाली पड़े पदों पर जल्द से जल्द नियुक्तियाँ की जाएँगी। बिजनौर में कुत्ते का पीछा करते हुए एक तेंदुआ गाँव के घर में घुस गया। तेंदुए के घर में घुसने के कारण वहाँ मौजूद लोग घर से बाहर आ गए और आसपास के लोगों को बुला लिया। गाँव में जमा भीड़ ने इसकी सूचना पुलिस और वन विभाग की टीम को दी। मौके पर पहुँची वन विभाग की टीम व पुलिस ने ग्रामीणों की मदद से तेंदुओं को कमरे में बंद कर दिया। रात भर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाने के बाद सुबह तड़के चार बजे ग्रामीणों की मदद से वन विभाग की टीम ने तेंदुओं को पिंजरे में कैद कर लिया है।
बुलंदशहर जेल को आईएसओ सर्टिफिकेट मिला है। बुलंदशहर जेल में स्वच्छता और कैदियों को मिलने वाली और रोजमर्रा जरूरतों की उच्च गुणवत्ता के चलते आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है। बुलंदशहर जेल में कैदियों के अनुशासन, प्रशासनिक व्यवस्था, बंदियों के सकुशल सुरक्षित रखरखाव और मानव अधिकार के साथ साथ जेल में कैदियों को कौशल विकास के तहत सिलाई, कढ़ाई, बुनाई जैसी सुविधा मिलती है। साथ ही जेल में कैदी खुद ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं। प्रिजनर्स वेलफेयर के तहत कैदियों के लिए जेल में जेल रेडियो के साथ साथ परिजनों से बात करने के लिए टेलीफोन की भी व्यवस्था है। साथ ही समय समय पर जेल में कैदियों की मानसिक दशा को ठीक रखने के लिए सामाजिक संस्थाओं के द्वारा कैदियों के वेलफेयर में आयोजन और समारोह कराए जाते हैं। बुलंदशहर जेल Uttarpradesh की तीसरी जेल है जिसे आईएसओ सर्टिफिकेट के द्वारा प्रमाणित किया गया है। इससे पहले उरई और एटा जेल को भी आईएसओ सर्टिफिकेट से प्रमाणित किया जा चुका है। विकास दुबे के खात्मे के बाद कानपुर पुलिस जहां अभी भी दुबे एंड कंपनी की जड़ें खोदने में लगी है, वहीं अब केडीए यानी कानपुर विकास प्राधिकरण ने भी अपने अधिकार क्षेत्र में आने वाली विकास दुबे के खजांची जय वाजपेयी की संपत्तियों पर कार्रवाई का ऐलान कर दिया है। कानपुर के ब्रह्मनगर में जय वाजपेयी की इमारत जय विला के ध्वस्तीकरण का नोटिस जारी कर केडीए ने अपने इरादे साफ कर दिए हैं। बिजनौर के थाना अफजलगढ़ क्षेत्र अगवानपुर खालसा पिज्जा हट पर अमेरिका से पधारे फेसबुक के डायरेक्टर नवनीत सिंह रंधावा व फेसबुक की सीनियर मैनेजर रिधिमा खुराना दिल्ली घूमने के बाद कालागढ़ जंगल में घूमते हुए खालसा पिज्जा हट पहुंचे। वहां उन्होंने पिज्जा बर्गर खाया और उन्होंने कहा, ऐसा स्वाद तो बड़े-बड़े शहरों में भी बहुत कम जगह खाने को मिलता है। नवनीत रंधावा ने इंडिया के वातावरण की जमकर तारीफ की। उन्होंने कहा कि यहां पर हम जितनी जगह भी घूमे हैं देखने के काबिल हैं, हमें इंडिया बहुत अच्छा लगा। संभल के गुन्नौर कोतवाली इलाके में शनिवार की देर रात पशुशाला में आग लगने से सात पशुओं की झुलसकर दर्दनाक मौत हो गई। आग में झुलसे पशुओं की रंभाने की आवाज सुनकर परिजन जागे और शोर मचाकर आग बुझाने का प्रयास किया। ग्रामीणों की मदद से कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। वहीं हादसे में हुई हानि के पड़ताल के लिए राजस्व विभाग की टीम गांव पहुंची है, जो प्रशासन को नुकसान की रिपोर्ट सौंपेगी। फ़िरोज़ाबाद के शिकोहाबाद थाना क्षेत्र अंतर्गत शीशामई पुल के पास तीन दिन पूर्व नौशहरा प्रधान के पिता ने नहर में छलांग लगा दी थी, जिसके बाद परिजन और पुलिस शव को खोजने का प्रयास कर रहे थे। आज सुबह मृतक लाखन सिंह का शव रेलवे कॉलोनी के पास नहर से परिजनों ने बरामद कर लिया है। मृतक की जेब से कागज भी मिला है, जिस पर खेत के बंटवारे को लेकर कई बातें लिखी मिली। फिलहाल पुलिस इन सभी तथ्यों पर जांच कर रही है और मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भिजवा दिया गया है। इस बारे में थाना प्रभारी का कहना है कि तहरीर मिलने पर कार्यवाही की जाएगी। इटावा के बकेवर पुलिस ने इंद्रोसी गांव में अवैध शराब की फैक्ट्री पर छापेमारी कर तीन शराब माफियाओं को गिरफ्तार किया है। पुलिस की छापेमारी के दौरान एक माफिया मौके से फरार हो गया। पुलिस ने फैक्ट्री से अवैध अंग्रेजी शराब की 25 पेटी, चौहत्तर सौ क्वार्टर खाली बोतल, 8 ड्रम, 5 लीटर केमिकल, 21 किलो यूरिया, शराब के नकली रैपर बरामद किए हैं। शराब माफिया नकली शराब बनाकर आसपास के इलाकों में सप्लाई करते थे।
कानपुर में एक बार फिर रफ्तार का कहर देखने को मिला है। ग्वालटोली थाना क्षेत्र में सड़क किनारे खड़े वृद्ध को अनियंत्रित कार ने टक्कर मार दी, जिससे बुजुर्ग की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। टक्कर मारने के बाद कार चालक मौके से फरार हो गया। एक्सीडेंट की पूरी घटना वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। फिलहाल पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और सीसीटीवी के आधार पर कार चालक की तलाश जारी है। फ़िरोज़ाबाद के टूंडला से पूर्व विधायक राकेश बाबू एडवोकेट व उनके पुत्र पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष प्रमोद कुमार ने सपा का दामन थाम लिया है। लखनऊ में सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की मौजूदगी में पूर्व विधायक ने अपने पुत्र व समर्थकों के साथ सपा की सदस्यता ग्रहण की है। इस दौरान राष्ट्रीय प्रमुख महासचिव प्रोफेसर रामगोपाल यादव भी मौजूद रहे। आपको बता दें, राकेश बाबू टूंडला से बसपा के टिकट पर दो बार विधायक रह चुके हैं। रामपुर जेल में बंद शबनम से मिलने आज उनका बेटा ताज पहुंचा। उसके साथ केयर टेकर भी मौजूद रहा। दोनों की जेल में मुलाकात हुई। बता दें कि अमरोहा जिले में बावनखेड़ी में 14-15 अप्रैल 2008 में परिवार के सात सदस्यों को प्रेमी सलीम के साथ मिलकर शबनम ने हत्या कर दी थी। परिजनों की हत्या करने के मामले में शबनम को फांसी की सजा मिली हुई है। जुलाई 2019 से वह रामपुर की जेल में बंद है। इन दिनों उसकी फांसी की तैयारी मथुरा जेल में चल रही है। हालांकि अभी उसका डेथ वारंट जारी नहीं हुआ है। बिजनौर पुलिस ने आज एक बस ड्राइवर को दो लाख की स्मैक के साथ गिरफ्तार किया है। यह बस ड्राइवर बरेली का रहने वाला है और संविदा के पद पर यूपी परिवहन विभाग में तैनात है। आरोपी ड्राइवर द्वारा सभी बस स्टॉपों पर लोगों को स्मैक बेचने की सूचना पुलिस को मिली थी। पुलिस ने आज इस बस ड्राइवर को रंगे हाथ लाखों रुपए की स्मैक के साथ गिरफ्तार किया है। वहीं पुलिस आरोपी को जेल भेजने की कवायद में जुट गई है। तो फिलहाल UP fatafat में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।